जैसी किष्णा जी हम मन में जो भी सोचते हैं वो सोच का जिसके बारे में हम सोच रहे हैं उस व्यक्ति को उसके बारे में पता लग जाता है जैसे एक बार प्राचिन काल में लोग पैदली आत्रा किया करते थे तो एक कोई बुढी माई अपनी बेटी को लेखे जा रही थी स सात में प्राणे जमाने में कोई लोक्त तो थे नहीं तो सोना धन जो होता था सात ही लेगी चलते थे जहां जाते पोड़के जाते थे तो चलते-चलते लड़की थक गई उसने पूछा मा और पितनी दूर चलना है उसको बहलाने के लिए कहती कि अब वह आगे पेड आ रह आगे चलते चलते जब भूत धक गई तो एक कोई बैक्ती और बैठके जा रहा था, ज़्यक लड़का नौजवान लड़का था, और बैठके जा रहा था, तो उस बुडी माई ने सुभावी के उससे कहा, कि बेटा तू उधर ही जा रहा है तो ऐसा कर मेरी बेटी को भी उट पे बिठा ले और यह पोट ली रख ले मैं तो बोड़ी ओ जिर जरी आ जाओंगी इसको तो सामने वाले गाउं में छोड़ देना उसने कहा कि बही बेटी को विठाने के लिए यह बने एसा के टाल के आगे सला गया थो थोड़ा खुश्यक्ति के मन में ख्याल आएक कि कि मुझे जानती नहीं इसकी बेटी को भीठा लेता एक तो पत्नी मिल जाती है प्राणे जमने व्याहिन नहीं होते लोंगे और धन भी म तो वापस मुड़की आया जैसे ही उसने अपने मन में उसके प्रती दुस भाव रखा कि भई मैं इसको उठा लो उसका अभरण कर लो तभी इधर जो पुड़ी माई थे उसके मन में ख्याल आया तो कितनी मुर्ख है जवान लड़की को अंजान व्यक्ति के साथ बेज रही उसके तो प्रती गलत भाव वेसे ही उस पुड़ी माई के मन में भी आ गया अरे बहुत अच्छा कि यहां कि उसको कान हुड़ती तो माई कि उस माई से बोलता है कि प्रनाम चलो आपका थोड़ा जर्ण हो जाएगा आपके इस बेटी को बिठा दो और आपकी पोटली को मैं आगे कौँ छोड़ देता हूँ के जो कान में पू कर गया यह संकल्फ हो गया तो हम जो सोचते हैं कि कोई व्यक्ति हमारे बारे में पता हम किसे के लिए अच्छा कर रहे हैं क्या पता हो हमारे तो पुछ समय के लिए अच्छा ही होगा इसलिए हमेसा यह सोजना जाए कि मैं हमेसा अच्छा करूं बले मेरे साथ कोई बुरा करें कोई बात नहीं वह बुरा करें तो उसका दंड हो भुगतेगा लेकिन हमेसा अपनी सोज बिल्कुल अच्छी रखने चाहिए हमेसा मन को सुप्त रहता है जैसे कपड़ा होता है मेल लगता हुँआ रहे उत्रा हुँम्न हमारा सांत रहेगा विचार आंगे हमारा मन सांत नहीं रहेगा उसके अंदर फिर विकार होना स्कूर जैसे गंदे कपड़े तुछत योधे तो नहीं है है कि अभते हैं मन दूसित होता है तो हमारे मन स्थिर तो संट्राठ पाल में तब आप होता है एक मंदल बहुत को सब्ama स्पर्च भाइब बिना मतलब के एक रोद यहार आएगा ही नहीं कि मन सुच रखें तो हमारे आज कर जो यह समझ्षाएं हो रहे हैं यह सब समझ्षाओं का हल इसी के अंदर है इसलिए अपने मन को सुच्थ रखें जैसे इसलिए